हेलो एवरीवन आज हम स्टार्ट कर रहे हैं यूनिट 1 एलेक्रो स्टैटिक्स का चैप्टर नमबर 2 एलेक्रिक पोटेंशियल एड कपास्टिंस हमने लास्ट क्लास में इसके स्टार्टिंग मदब पोटेंशिल क्या होता है यह पड़ लिया था अब हम स्टार्ट करने वाले हमने एलेक्रिक पोटेंशिल के डीघूलर। एलेक्रिक डायपोल एड ऐण वाठ अग्सुल या फिर एट dGroup हम परते हैं के लिया और हम हम उलेक्रिक फिल्द के लिएभिए पड़ात एग्ड़ फटेंशिल के लिया ठीक रहे तो स्टार्ट मोठस पहले अम अलेक्रिक पू potential due to electric dipole at axis या फिर at axial line कुछ भी लिख सेंगे अब हमें यह बात जाने जरूरी है कि electric field जो है वो एक vector quantity है लेकिन जो electric potential है यह एक scalar quantity है तो वहाँ पे हम क्या यूज करते थे ? e vector use करते थे ? d cap use करते थे ? लाच में हम e vector use करते थे ? और फिर p cap भी लगाना पड़ता था ? यह पे ऐसा कुछ नहीं करना था ? इसकी derivation जो से काफी दाधा simple है अब सबसे पहले diagram बना लेते है यह हो गया point A यह बाला point हो गया P यह माइनस क्यू प्लस क्यू total distance हमने ले लिए 2A तो यह वाले distance A हो गया and यह वाले distance भी A हो गया अब यहाँ पे एक charge है Q0 अब center से Q0 का distance है R वही सेम diagram इस जो अलेक्ट्रिक फीड में लेदा अब आगे देखते हैं सबसे पहले हम इस पोटेंचिल निकाला है अट A तो आपने लास में लास में लास में लास में लास में पढ़ लिया था सेमिलरली हम VB निकाल सकते हैं VB कितना होगा 1 upon 4π eps y0 plus Q जैंफिर सिर्फ Q भी लिख सकते दे upon R-1 VA की value निकाल ली VB की value निकाल ली अब हम निकालते हैं V net V net क्या होगा VA plus VB इस में क्या common है q upon 4 pi epsilon 0 अगर हम common ले लेते हैं तो अंदर क्या बज़ेगा 1 upon r minus a minus 1 upon r plus a यह बज़ेगा यह minus का sign यहां पर आजाएगा अब आगे इसे solve करते हैं q upon 4 pi epsilon 0 r plus a minus r plus a यह वाला minus यह वाला minus में लाकर plus होगा upon r minus a r plus a अगला step यही फर्दर solve करेंगे q upon 4 pi epsilon 0 a plus a कितना होगा 2a upon r minus a r plus a को भी लिखतें के r square minus a square to v net is equal to 2a q क्या होता है dipole तो उसका हमने p लिख दिया dipole moment 4 pi epsilon 0 r square minus a square यह हमारा बैठता है formula v net का at axis at axis और इसमें भी हम special case लेंगे जब a tends to 0 है मतलब ideal dipole for ideal electric dipole 2a tends to 0 a tends to 0 तो b net कितना हो जाएगा p upon 4 pi epsilon 0 r square तो यह हमने पढ़ लिए 2 अमले axis पर अगला है हमारे पास equator second हम देखते हैं equator equator potential due to electric dipole at equator अब equator पी कहा अओधा है यह case जान आपा है तोड़ा इंपोर्टेंट है यह एक ट्राइंगल है विशब ट्राइंगल हमने कंसिडर कर रहा है एक एक्वेटर वाला पॉइंट है तो उसका टाइग्राम ऐसी बनता है 90 डिग्री र र हमने दोन देगा बिस्टेंस ले लिए इसका यह भी आ रहे यह भी आ रहे यह भी A है अद यह भी A है दिस इस-q दिस इस-q अब देखते हैं जो v-q है वह कितना होगा 1 upon 4 pi epsilon not q upon r और v-q कितना होगा 1 upon 4 pi epsilon not minus q upon r यह होगा ना i minus यह equator वाले point equator point पे यह charge है तो minus q और r और plus q और r यह b plus q और v minus q होगे तो यहां पे b net आया वह क्या आएगा k q upon r k मैंने इसको लिख दिया 1 upon 4 pi epsilon not 1 upon 4 pi epsilon not को मैंने k बुट कर दिया आप यह कर सकते हैं लिख देना minus k q by r यह यह आएगा plus मैं यह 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 कर दिया plus minus k q by r तो k q by r minus k q by r तो यह क्या हो गया 0 मतलब जो net electric potential है electric dipole के दिवारा at equator is always 0 equator पे electric potential हमेशा 0 होती है यह note आपको याद रखना है अब यहां पे लिख लिख लिए electric potential at equator is 0 while electric field is not 0 तो अगर आपसे question में आये कि name the point at which electric field is non-zero but electric potential is 0 तो उसका क्या answer लिखेंगे आप at equator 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 पे जो electric field होती है वो होती है non-zero लेकिन जो electric potential होता है वो होता है 0 तो यह अब हमने दो छोटी सी पर जादर difficult नहीं थी दो चोटी-चोटी derivation अगर आपको वो electric field वाली याद है तो आपको automatically यह भी याद हो देगे अब हम आगे question देखते है question हमसे कहता है कि show that minus e is equal to d by dx of v where x is potential gradient अभी हम मतलब देखते है इसका हमें यह प्रूफ करने है कि minus of electric field is equal to the change in potential difference अब dx क्या होता है सबसे एले तो potential gradient क्या होता है potential gradient the decrease of potential with respect to length तो gradient का मतलब ही होता है कि अगर किसी भी quantity के साथ अगर gradient आ जाए तो इसका मतलब ही होता है the decrease of that quantity with respect to length the decrease of that quantity with respect to length is known as that substance gradient तो यह अभी potential है तो potential gradient क्या होता है the decrease of potential with respect to length तो हम इसे प्रूफ करते है हमने formula पढ़ा है dw is equal to f dot bx vector dot product की जगा जाएगा cos theta अब जमान लो यह 4 q q not अब electric field इस direction में f इस direction में और q not जा वो इस तरफ से आ रहा है बंदब dx यह हो गया potential gradient dx हो गया q not इस तरफ से आ रहा है अब electric field और electric dipole के बीच में जो theta होता है वो कितना होता है तो dw को हम लिख सकते है minus f dx यह बाद आपको समय जा गई अब हम f को क्या लिख सकते है e into q यह q not into e f जो होता है q not into e होता है तो dw is equal to क्या हो जाएगा minus q not e dx अब इस q not को हम नीच लेगा तो dw upon q not is equal to minus of e dx अब dw upon q क्या होता है work done upon charge that is equal to dv हमने पढ़ा है v is equal to w upon q होता है तो dw upon q क्या होता है small work के ले small potential dv dv is equal to minus e dx therefore minus e is equal to d by dx dv और ये ही चीज़ हमें proof है अब यह आप यह वाला question करते है अग्या अग्या टॉपिक यह हम पढ़ने वाला है अग्या अग्या टॉपिक यह हम पढ़ने वाला है अब चाप्टर 1 और चाप्टर 2 दोनों की most important है और इसी को समझने में कोड़ी सी दिक्कत होता है क्योंकि बागी साथी derivations तो इसको समझने में सोड़ी सा time लग सकता है तो वेखते हैं सबसे पहले यह derivation है यह actually derivation यह question की form में आता है यह question की form में आता है calculate electric field due to charged ring at its axis अब आपको imagine करना है कि यह 3D diagram है आने बाला हूं और हम इसमें काल्कुलेटिया करना है यह एक रिंग है तो उसका जो यह axis मानलो यह एक circle है तो उसके बीच से जो लाइन करते है अब हमने स्कुटिटा करते है तो जो यह देंग है उसका जो axis उससे जो लाइन पास हो रही है हमें उस पर electric field calculate electric field पे यह question तो 1st chapter से इन डेखेड़ा है अब प्रॉपर एक diagram बनाते है यह होगी यह crane यह याद रहना 3D diagram है मतलब यह वाला जो surface है यह थोड़ा पहार को निकल रहा है और यह वाला अंदर की तरफ है 3D diagram है इसलिए आपको थोड़ा imagine करके चलना करें अब हम यहाँ पे इसका axis ले रहे है यह हो गया इसका axis अब इस पूली रिंग के उपर positive charge है इस रिंग है इसका radius ले लिया अब इसकी small length को ले लिया DL इसकी बहुत ही छोटी सी length को अपने ले लिया DL यहां से यह ऐसे जाएगा sorry यह थोड़ा सा मेलती होगी यह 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 ऐसे और similarly ऐसे बीचे से यह वाला जो distance है यह हो गया R और यह किस point से distance है जहां पे charge है जहां पे charge है तो यहां से इस तरफ यह आप diagram याद रखेंगा यह हो गया theta यह भी कितना हो गया theta हो गया यह d e similarly नीचाला भी d e अब यहां पे क्या होगा d e cos theta होगा यह वाला component जब हम इसे component में divide करेंगे तो देखे ना यह भी d e cos theta यह d e sin theta और यह भी d e sin theta और यह जो length है यहां से लेके यहां तर इसको हमने ले लिया X तो r square के हो गया a square plus x square अब हम सिगर से देख सकते है कि जो sin theta component d e sin theta component will be cancelled out while d e cos theta component तो net electric field कितना आ गया e net अब यह add तो होगे लिए यह ने कि हम यहां पर 2 d e cos theta लिखेंके हम यहां पर सिर्स d e cos theta लिखेंगे because अम जब इसका integration करेंगे e net का पूरे के लिए निकालना है न हम तो d e cos theta लिखेंगे क्योंकि हम लिमिट ले रहे हैं जीरो से 2 pi दे ले रहे हैं मतलब हम alreadys का integration पूरे से साथ कर रहे हैं तो हम सिर्फ इसकी एक वैल्यू लेंगे जोन वैल्यू नहीं रिखते हैं अगर हम यहां पर 2D cos theta लिखें लिख सकते हैं ठीक है लेकिन फिर यहां पर सिर्फ pi a बचे तो हम क्या करते हैं यहां पर 2 नहीं लगाते हैं इसको ऐसे limit लेके चले इसको हमने इमान लिया equation x तो d e क्या होता है k के यहां पर क्या है 1 upon 4 pi epsilon not k is equal to 1 upon 4 pi epsilon not यह आपको mention करना जरूरी है क्या हिया क्या है क्योंकि नहीं तो k dialectric constant को ही और as we know हमें पता है कि यहां पर d e की value है और d q की value क्या होती है q d l upon 2 pi है यह लिखेंगे अब तो d e क्या बन जाएगा k q d l upon 2 pi है r square अब यह 1 ले ली put 1 in x अब 1 को हमने x में रखा है वाली equation में put कर दिया तो क्या हो जाएगा e net is equal to root 0 2 pi a k q upon 2 pi a r square d l cos theta और cos theta को हम अगर आप उपर देखेंगे x upon r cos theta क्या होता है cos theta क्या होता है base upon hypotenuse तो base क्या है यहां पर x और hypotenuse क्या है base है x और hypotenuse है r cos theta क्या हमने लिख दिया x upon r तो e net k constant q constant x constant 2 pi a square sub constant बहार आगे क्योंकि हमें differentiate d l के basis पर करना है तो 0 से 2 pi a d l वाचे गांतर से तो हम इसको क्या लिखे k q x upon 2 pi a r square 2 pi a minus 0 अब 2 pi a 2 pi a से 2 pi a पूरा-pूरा cancel हो गया तो e net आया वह कितना आया k q x upon r square और r को हम लिख से sorry r q हो जाएगा यहां पर भी तो e r था r लिखा है यहां पर जाने करती है k q x upon r q और r cube को हम क्या लिख सकते हैं देखो r square को हम लिख सकते हैं a square plus x square r को हम क्या लिखेंगे a square plus x square 1 by 2 a square plus x square 3 by 2 को हम लिख सकते है k को लिखते है q x upon a square plus x square to power 3 upon 2 अब इसमें भी हम एक case बना सकते हैं मतलब रिंग जो है तो a 0 हो जाएगा क्या बच जाएगा 1 upon 4 by epsilon 0 q x upon x cube 1 upon 4 by epsilon 0 q upon x square और यह तो हमारी electric field बन गई मतलब यह formula वह है यह electric field का ही formula कि इसी point पे अब वह point जाएगा वह point है तो उसका radius negligible है अब उस point का अगर radius बढ़ जाता है तो एक ring बन जाता है तो ring के लिए हमार पस यह formula हो जाता है अगर यह ring नहीं होता है इसका radius negligible होता है तो एक point की तरह काम करता है और point वह हम electric field calculate कर चुका है तो इसके साथ हमार यह बहुत ही यह वाली जो derivation के आई है यह question था यह most important था दोनो यूनिट दोनो chapters था तो यह वालो तो आपको डेफिनेटली तुरा यात मेंना है step by step अब मिल दें next video कुछ